बधाई हो भाई बधाई, Armaan malik ने एक और शादी कर ली, तीसरी।
क्या हो गया ये, क्या करके आई है?
शादी करके आए,
शादी करवा के आई इसकी?
करके आए करके मुँह मीठा मुँह मीठा करा।
देखो भाई, अगर तुम्हारी शादी नहीं हो रही है तो तुम्हारी खुद की प्रॉब्लम है, क्योंकि शादी तो हो रही है दुनिया में बहुत सारी, और उसका जीता जागता सबूत है Armaan malik. हाँ, क्या चल रहा है महेश केश वाला एक ए thugesh. और आज हम बात करने वाले हैं Armaan malik की थर्ड शादी, थर्ड बीवी के बारे में। लोग देखो घर से बाहर जाते हैं काम करने, खून पसीना एक करके घर में पैसा लाने। Armaan भाई घर के बाहर जाते तो बीवी लेके आते। एक्चुअली ऐसा देखे तो फैक्चुअली इनकरेक्ट है बात, उन्हें बीवी ढूंढने घर के बाहर जाना ही नहीं पड़ता।
यानी कि काफ़ी लोगों को मुझे comment आ रखे थे कि Armaan भाई आप ना तीसरी शादी का एक प्रैंक शूट करो और उसको इन्वॉल्व करो पायल और गोलू के साथ।
प्रैंक है। देखो मेरे को सेटअप देख के आइडिया तो लग ही गया था कि ये प्रैंक है
भाई आपका नॉलेज तो कमाल का।
लेकिन क्योंकि ये Armaan भाई है तो ये बात सच भी होती तो ज्यादा शौक नहीं लगता मेरे को।
साथ दे रहे हैं भवानी हमारे भाई, और ये तो ये चूड़ा पहन लिया, संदूर अपने आप लगा लियो, कभी सोचे कि ये लगाएगा <laughs> नहीं वो खुश हो गया वो देख।
भवानी भवानी लगा दी।
भवानी अलग मजे ले रहा है।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
लेकिन Armaan भाई सारे प्रोसेस को जिस डिटेल से हैंडल कर रहे हैं ना, पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है सेम पहले कभी तो किया हो।
एक कैमरा मैं यहाँ पे छुपा दूंगा, ठस्से में पूरा कैप्चर हो जाएगा। ये यहाँ लगा देता हूँ, एक गोप्रो लगाता हूँ।
कैमरे के ऊपर इतना बड़ा माइक लगा है, वो तो पौधे ने बड़ा काला वाला फूल दिया है, माइक तो है ही नहीं, वो किसी को दिख ही नहीं रहा है। पायल कृतिका इतना सब थोड़ी सोचते हैं। हाँ, इतना सब सोचते तो शादी थोड़ी करते इससे।
रॉयल स्टाइल ने
टिन टिन कर देंगे हम, और बस कैमरे ना दिखे मेरे, और उनको ये ना लगे कि मैं प्रैंक कर रहा हूँ। बाकी लगेगा नहीं क्योंकि मैं उनके प्रैंक में आता ही नहीं बिल्कुल भी, आपको पता है।
Armaan भाई को पता नहीं क्यों लगता है कि उनकी ऑडियंस इतनी भोली है कि उनको समझ ही नहीं आएगा कि ये प्रैंक हो रहा है, जो कि सही बात है, नहीं समझ आएगा।
क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह कसम से।
खराब हो रही है बहुत ज्यादा, जुकाम हो गया यार।
देखियो गेट खोल, कोई आया है।
तो
अरे डोर नॉक तो करने दो, है तुम्हारे बोलने के बाद तो नॉक हो रहा है। देखो माना कि प्रेगनेंसी में पावर ज्यादा आती है, बट उसको एक्टिंग में ट्रांसफॉर्म करके अच्छे से इस्तेमाल करने का।
यार छोड़ो।
आंखें बंद करो, आंखें बंद करो, सरप्राइज, आंखें बंद करो, आंखें बंद आंखें बंद, जल्दी जल्दी।
क्या हो गया? अरे क्या हुआ, ठंडे हाथ हो रहे हैं बहुत।
इसमें देखो कृतिका के एग्जैक्ट सामने दुल्हन खड़ी है, Armaan भाई के गले में हार भी है, लेकिन बंदी हार नहीं मानेगी। आज तो एकदम आलिया भट्ट वाला परफॉर्मेंस देके रहेगी, क्योंकि Armaan भाई आंखें बंद करे उसके पहले कृतिका ने अपने मन की आंखें बंद कर ली है।
शादी करवा के आए इसकी?
कर क्या है करके
शादी करवा के आए हो इसकी। मेरे को तो लगा पायल को देजा वू होगा। कितना अच्छा मौका है कृतिका को पूछने का कि अभी कैसा लग रहा है, हैं आता कसं वाटतंय, क्यों लागे छे। अभी आप लोगों को लगता होगा thugesh भाई जोक क्यों कर रहे हो मैटर पे, खुद आदमी जोक कर रहा है, खुद ने ही मजाक बना दिया है। तो हम
तुम्हारा दिमाग खराब है क्या?
क्या हो गया?
है तेरे को करवाऊं मैं मुंह मीठा। क्या ड्रामा है ये?
छटो।
क्या ड्रामा है? क्या ड्रामा है?
गुस्से कैसे रही है? क्या हो गया? अबे शादी की है उससे मैंने, क्या हो गया? सेवा करेगी तुम दोनों की।
शादी ही तो की है यार, क्या हो गया? तुम दोनों के साथ भी तो शादी ही की थी। तो Armaan भाई ने पहले पायल से शादी की, फिर पायल की सेवा करवाने कृतिका से शादी की, और अभी बोल रहे हैं कि दोनों की सेवा करवाने तीसरी शादी की। बड़े सेवामय हो यार तुम, हैं?
मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे।
अभी जो आने वाले बच्चे हैं वो भी ये चिरायु की सेवा करने आने वाले हैं। ऑल अबाउट सेवा।
भगवान किस्मत फोड़ दी इस आदमी ने, किस्मत फोड़ दी, किस्मत फोड़ दी मेरी तो, छाती पे एक और ला के धर दी,
एक और ला के रख दी। कृतिका के सामने ही बोल रहा है। मेरे को नहीं लगता कि प्रैंक की स्क्रिप्टिंग में ज्यादा मेहनत लगी रहेगी। कृतिका की शादी के वक्त जो डायलॉग्स बोले थे भाई ने, वही बुक निकाली रहेगी इधर।
इनको क्या ही पता है।
Armaan is like परेशान कर रही है तेरे को, परेशान कर रही है तो बोल तीसरी ले आओ, ये वाली ट्राई कर।
भाभी जी आप खरीद के देखिए, बहुत पछताएंगे आप।
कृतिका को पूरे प्रैंक में रियलिटी चेक्स मिल रहे हैं भाई। उसको बोल रही है कि दीदी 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 करके आ गई, खुद भी तो पायल की दोस्त बन के आई थी।
Women.
दिन साथ में टाइम स्पेंड किया, सब कुछ, मतलब सारी चीजें, खाना वाना, वीडियोस बनाना, सब कुछ। तो
जिसके अपने घर शीशे के हो ना, वो दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं फेंकते, सामान पैक करके उसी के घर में रहने चले आते।
पार्ट ऑफ लाइफ है, दो हैं, जैसे दो बच्चे होते हैं माँ बाप के, तो मेरी भी दो बीवियाँ हैं और मैं उनको बहुत प्यार करता हूँ अपनी जान से भी ज़्यादा। और मेरी दोनों किडनियाँ हैं ये, और जो मेरा हार्ट है वो है चीकू।
दो किडनी है तो तीसरी कहाँ रखेगा?
बात तो सही है। <laughs>
कहाँ भाई, कहाँ अपना सामान रख रही है? तेरा घर है क्या?
घर तो तुम्हारा भी नहीं था।
रॉयल स्टाइल नहीं, रॉयल पर्सनालिटी।
मेरे को लग रहा है पूरा वीडियो ना इनडायरेक्टली कृतिका पे डिस्ट्रैक्ट है, टॉन्ट है। मेरे को नहीं समझ आ रहा है कि कृतिका को ये समझ आ रहा है कि नहीं।
किस्मत फोड़ दी मेरी तो, छाती पे एक और ला के धर दी।
क्या हो क्या रहा है ये समझ नहीं आ रहा।
पायल को तो बहुत भयंकर मजे आ रहे।
हम लालची नहीं है कि तेरे दो टक्के की अंगूठी में मर जाएंगे और तेरे से अपना लेंगे तेरे को, इतने लालची नहीं है हम लोग। अब क्या जादू करे इसने आप पे? नहीं, क्या जादू करे इसने आप पे?
किया था वही किया।
तो पता है स्कूल में बोलते थे जिस बच्चे के ऐसा टकले पे ऐसे दो भौरे हैं, रिंग्स है, उसकी दो शादियां होती है। तो Armaan भाई के सर पे भौरे ही भौरे पांच छह।
तो लगता ही है।
इतना बोल रही है मेरे आगे, तुम करो मेरी सेवा करेगी, घंटे की सेवा करेगी।
गाली थोड़ी दी उसने।
मैं कह रही हूँ उसको निकाल दो, लक्ष्य को मैं से तक्ष बना दूंगी बाल खींच खींच के।
लक्ष्य को तक्ष बना दूंगी। फटी पड़ी में भी राइमिंग सूझ रही है। मैं ना पायल को घायल कर दूंगी, Armaan के खिलाफ फरमान जारी कर दूंगी, प्रैंक के नाम पे नई बीवी से फ्रैंक हो जाऊंगी।
मैं पूरी सोसाइटी को इकट्ठा कर लूंगी, पिटवा दूंगी तुम दोनों को। पुलिस को बुलाऊंगी मैं, तुम्हें अंदर करवा दूंगी इसको, तुम दोनों को।
आय हाय हाय हाय, क्या गाना बनाया है, पूरी सोसाइटी को बुलवा दूंगी तुम दोनों को, पुलिस को बुलवाऊंगी, अंदर करवा दूंगी तुम।
और तुम दोनों को, तुम दोनों को।
भाई रैप हो रहा है ये तो, कुछ भी बोलो भाई, मलिक परिवार में टैलेंट की कोई कमी नहीं है।
It's difficult for someone to accept कि इतनी सारी क्वालिटी एक आदमी कैसे हो सकती है, तो झूठ बोल रहा है।
मैं लक्ष्य बोल रही हूँ, लड्डू तेरे मुंह में डाल के ना तेरा मुंह पे इतने दूंगी ना, इतने दूंगी ना।
जिसको खाना है खाओ लड्डू, फर्क नहीं पड़ता है, मुंह तो मीठा Armaan भाई का ही होना है।
समझ रहे हो, समझ रहे हो आप?
इसकी बहन को भी लिया, मेरी बहन को भी लिया, पड़ोसी की लड़कियों को भी उठा ला, उसको भी मम्मी बोल देगा।
देखो और, और आइडियाज मत डालो उसके मन में, सच में कोलैब करने का मन हो गया ना, यूट्यूब चैनल के बंटवारे हो जाएंगे। मेरे को लगता है नॉर्मल इंसान ना दीवारों पे अपनी अचीवमेंट्स वगैरह लगाते हैं, ऐसा जहाँ प्ले बटन लगा है। Armaan malik अपनी मैरिज सर्टिफिकेट लगाता होगा। एक दो तीन।
गाइस को इतना दर्द हो रखा है, देखो मेरा हाथ पकड़ रही है यहाँ से। गैर मर्द ऐसे हाथ नहीं पकड़ते बेटा, अपना हाथ पकड़ो खुद।
आदमी अपनी दो बीवियां छोड़ के इसकी ब्यूटी ट्रीटमेंट कराने गया है, लेकिन हाथ मत पकड़ना भाई, ये ये आदमी हाथ पकड़ता है सीधा सात फेरे लेके छोड़ता है।
मेरा हाथ।
अरे हाँ, वो तो आपको अपने साथ ही ले जाना पड़ेगा।
और भाई का मैं बता दूं छह छह यूट्यूब चैनल्स है और सब पे कंटेंट एक ही है, प्रैंक्स। टाइटल्स देखो, पायल और चीकू पर किया खतरनाक prank, Kritika Malik prank, prank on mom, prank के दौरान हुआ हादसा,
बाकी लगेगा नहीं क्योंकि मैं इनके प्रैंक में आता ही नहीं बिल्कुल भी, आपको पता है।
रेड कैमरे से किया प्रैंक शूट, रेड कैमरे से प्रैंक शूट कर रहे हैं, देख रहे हो?
भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता।
Red camera high resolution cinematography picture वगैरह बनाने के लिए यूज होता है। जिस दिन रेड कैमरा वालों को मालूम पड़ गया ना कि हमारे कैमरे से प्रैंक शूट हो रहा है, खुद को शूट कर देंगे वो लोग। भाई पत्नियों का कंटेंट कम पड़ रहा तो भाई ने सासू माँ से भी कंटेंट निकलवाना शुरू किया है।
बाप रे, ओ डायमंड के टॉप्स लगता रख ले, ये भी डायमंड के टॉप्स हैं। ओए होए, पूरी जिंदगी मैंने इतना सोना नहीं देखा। हाय,
और सच बताऊं मैंने इतनी ओवर एक्टिंग कभी नहीं देखी। मेरे को लगता था क्रिंज के नाम पे यूट्यूब पे सिर्फ रील्स आए, यहाँ पे तो भाई डेली सोप भी आ गया है पूरा पूरा। ले आओ, एकता कपूर भी यूट्यूब पे आ जाएगी, आल्ट यूट्यूब बना देगी।
बंद करो हाथ जोड़ के मैं।
एक भी चीज नहीं छोड़ूंगी आज तो, इतने मेहमान आए, कुछ नहीं पता चलेगा किसने चोरी किया।
ये सासू माँ अपनी ही बेटी के ससुराल से सोना चुरा रही है, वो भी इतना बड़ा कैमरा चालू है उसमें चुरा रही है। सी सी टी वी कैमरा भी नहीं है, फोर के रेड कैमरा है, रेड कैमरा में कॉट इन फोर के हो गया इसका। ये लोग को बिग बॉस का जरूरत ही नहीं है, ये लोग ने अपने घर को ही बिग बॉस बना दिया है। सब देखो,
मैं तेरे को ही ढूंढ रही थी बड़ी देर से,
मैं कब से ऊपर ढूंढ रही हूँ आपको।
मैं तेरे को ही देख रही थी, मेरे को तेरे से काम था, मैं तेरे को ढूंढ रही थी।
ये क्या,
अरे कुछ नहीं है, अरे को,
ये मम्मी तो पायल का सेट है, कहाँ से लिया?
अरे रख देना,
इसको एग्जैक्टली मालूम था कहाँ देखना है। देख लो कि शार्प नजर है।
कलेश नहीं पड़ेगा तेरे घर में, फंक्शन है, इतने लोग आए हैं, कोई एक बात था, कोई मेरे पर शक कर सकता है?
शक तो नहीं कर सकता मम्मी, अगर चीकू के पापा को पता चल गया ना मेरा डाइवोर्स हो जाएगा मम्मी।
अरे नहीं नहीं, मैं नहीं होने दूंगी।
क्योंकि मम्मी
अरे कुछ
पता चल गया तो डिवोर्स हो जाएगा। मैं बोलता हूं नहीं पता चला तो डिवोर्स हो जाएगा, क्योंकि देखो कलेश नहीं होगा, कंटेंट कैसे मिलेगा।
बात तो सही है। <laughs>
और Armaan malik को सिर्फ तीन चीजों से प्यार है, किडनी, हार्ट और कंटेंट। देखो कृतिका की मजबूरी तो मैं समझ रहा हूं, लेकिन सासू माँ की क्या मजबूरी है? Armaan malik प्रोडक्शन में वो क्यों ज्वाइन हुई है?
मैं गाड़ी की किस्त भर दूंगी।
तो मुंह से मांग लेते।
क्या ड्रामा हो रहा है?
देखो जरा आप, ये चोरी करके सामान दे रही हूँ।
ये देखो भैया, ये आ, आंटी जी के पॉकेट से मिला सामान ये सारा।
ये कहां से आया?
सबसे पहले मैं ही आया।
अरे हटो भाई, डायरेक्टर साहब आया, अभी डायरेक्टर साहब बोलेंगे, कोई नहीं बोलेगा अभी, बॉस बोलेंगे। बोलो बॉस।
कम है इसमें से, कहाँ से चुराया आपने ये?
खराब हो। अरे मारे मेरे,
ढाई सौ रुपये कम है इसमें।
ढाई सौ।
सही की है ना मैंने एक्टिंग।
देखो Armaan भाई, वीडियो शुरू होने से पहले ना एक DISCLAIMER लगा दो, एंड वो DISCLAIMER पे लिखो दी एंड, शुरू होने से पहले खत्म कर दो।
भाई हम तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार।
बेसिकली ये एक्चुअल पूरा प्रैंक था ऑडियंस के लिए। It's so sweet and cute कि इनको लगता है कि ऑडियंस को प्रैंक करने के लिए एक प्रैंक करना पड़ता है। कोई बताओ कि हर वीडियो ऑडियंस के लिए प्रैंक ही है।
ये मेरे हैं गाइस, मेरे हैं।
ਹੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
ओ, कितना हंसता खुशी खेलता परिवार है। घर की सारी औरतें मिलकर Armaan malik का चैनल चला रही है। किसी की नजर ना लगे। जब सबके बीच इतना प्यार है तो घर में क्यों कलेश हो रहे हैं? मॉल में हुआ कलेश, मम्मी के घर आते ही हुआ कलेश, फंक्शन के दिन भी हुआ दोनों मम्मियों में कलेश, घर हुआ कलेश। पायल माँ ने मारा गोलू को थप्पड़।
क्या है ये? हैं?
गलती से कट गए।
ये गलती है?
हाँ,
हवा में कट गए। तमीज नहीं है तेरे को?
गलती से।
मैंने बोला था बाल ट्रिम करने के लिए, आपने मुझे बोला कटिंग मत करा मत करा, मैं नहीं करवाती कटिंग।
ओए क्या ये कहाँ से सीख रहा था गंदी चीजें? हैं? सॉरी बोल, सॉरी बोल, तेरे को तमीज नहीं है बिल्कुल भी।
सॉरी।
ये चीकू बिग बॉस के झगड़ों के बीच फंसा हुआ अब्दू क्यों लग रहा है मेरे को? बट it's really sad कि चीकू को सब देखना पड़ रहा है घर में रोज। और ये जो भी सारे कलेश वाले वीडियो है ना, ये इनके बेटे के चैनल से अपलोड हो रहे हैं। <laughs> इनके बेटे का यूट्यूब चैनल क्यों है? वो सब छोड़ो, उसमें ढाई मिलियन सब्सक्राइबर्स क्यों है? चलो अबे आने वाले तीन बच्चों का और तीन यूट्यूब चैनल भी होने वाले हैं। ये इसको इसको मेरे से ज्यादा प्ले बटन करने का और कुछ नहीं है। लोग रिटायरमेंट के लिए फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं, ये रिटायरमेंट के लिए फैमिली प्लानिंग करता है। परिवार में बारह तेरह यूट्यूब अकाउंट हो तब तो मजा आएगा रिटायरमेंट में। और उनका ये मिलियन डॉलर आइडिया कोई अपना ना ले, इसके लिए उन्होंने ये DISCLAIMER भी दिया है।
और हमें देख के मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, कहीं भी कहीं भी उम्मीद मत जगाना कि दूसरी शादी कर ले।
मेरा हो गया। I think that's it for today guys. Channel को सब्सक्राइब करो, तुम लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, ओके? पिछला टेक बर्नर वाला रोस्ट नहीं देखा तो जाके देख लेना। हम लोग शॉर्ट चैनल पे शॉर्ट जो बनाते हैं वो भी देख लेना, एंड इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करते हैं सब। हम लोग का भी पाँच छह है, सब कर दो भाई सब्सक्राइब, ठीक है? मिलते मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।